हेलो गाइस, इस वीडियो में बात करेंगे AKTU चैलेंज इवैल्यूएशन का फॉर्म कैसे और कब भरा जाएगा, चैलेंज इवैल्यूएशन का result कब आएगा, फीस कितना देनी पड़ती है, स्टेज वन की फ़ीस कितनी है, स्टेज टू की फ़ीस कितनी है, AKTU challenge evaluation का प्रोसेस क्या है। चलिए करते हैं स्टार्ट, क्या है चैलेंज इवैल्यूएशन की पूरी अपडेट। सबसे पहले हम AKTU E R P पे आ चुके हैं। यहाँ पे आने के लिए पहले आपको गूगल में या क्रोम ब्राउजर सर्च करना है AKTU E R P, यानी AKTU को लॉगिन करना है, ई आर पी आपको सर्च करके फिर लॉगिन कर लेना है। यहाँ से रोल नंबर पासवर्ड डाल लेंगे तो इस तरीके से कुछ पोर्टल AKTU को ओपन हो जाएगा। यहाँ से आपको पहले यहाँ से तीन से चार ऑप्शन दिखेंगे। जब आप थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ से आपको स्क्रॉल करने पर रिवैल्यूएशन डैशबोर्ड ये मिल जाएगा। देखिए revaluation dashboard, click here to go to revaluation dashboard, यही यहाँ पे आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से देखिए चैलेंज स्क्रूटनी सब कुछ यहाँ से सब कुछ आपको यहाँ पे दिखाया जाएगा। यहाँ से आपको दो से तीन ऑप्शन मिलेगा। नंबर एक यहाँ पे देखो, पहले दिखेगा process apply to challenge evaluation stage one, क्या दिया है process apply for challenge evaluation stage one. दूसरा है स्टेज वन चैलेंज इवैल्यूएशन, ठीक है। और उसके बाद पहले स्टेज वन जब आप फॉर्म फिलअप करेंगे यहाँ से आपको तीस रुपये फीस जो है देना होगा। उसके बाद जब फीस पे कर देंगे उसके बाद जब यहाँ पे आप आएंगे उसके पहले इसको चैलेंज इवैल्यूएशन के अलावा एक और होता है स्क्रूटनी, आपको पता होगा यहाँ पे स्क्रूटनी का आता है, केवल स्क्रूटनी वाला यहाँ पे सेक्शन है। लेकिन उसके बाद यहाँ से जब आप एक फीस पे करने के बाद यहाँ से आपको स्टेज टू यहाँ पे ओपन होगा। स्टेज टू के बाद चैलेंज आप कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। फिर यहाँ से आपको डेट वगैरह मेंशन है, तो ये जो डेट दिखा रही है बाईस मई दो हज़ार बाईस की है, यानी जो पहली थी ये क्लोज हो चुकी है, यानी बाईस मई जो जिन्होंने फेज़ वन में एग्ज़ाम दिया था उनको अभी बाईस मई एक हफ्ता पहले डेट क्लोज हो चुकी है। तो अभी जो एग्ज़ाम result आया है जिन छात्रों का अभी यानी आठ सेमेस्टर का जो result आया है उनके result के बाद आने के बाद जो छात्रों का result बचा है सी ओ पी result यानी कैरी ओवर जब result आ जाएगा उसके बाद पोर्टल दोबारा ओपन होगा। पोर्टल तो कब ओपन होगा, जब तक कैरी ओवर का result या फिर लेफ्ट ओवर का result नहीं आता है। हालांकि कैरी ओवर के result के बाद AKTU पोर्टल ओपन कर देगा, क्योंकि ये पोर्टल एक से डेढ़ महीने ओपन रहता है। तो मान के चलिए कि वन वीक से के नियर अबाउट पोर्टल ओपन हो, होने के होने के चांसेस हैं। हो सकता है चार जून तक जो है आपका result आ जाए, तो दो चार दिन में यानी कि इसी हफ्ते में, जून के इसी हफ्ते में चैलेंज इवैल्यूएशन का पोर्टल ओपन हो जाने हो जाएगा, चांसेस यही हैं। और अब बात कर लेते हैं फ़ीस की, आखिर कितनी कितनी फ़ीस देनी पड़ती है। तो यहाँ से देखो मैंने पहले बता चुका हूँ, जो स्टेज वन होती है, स्टेज वन के लिए आपको तीन सौ रुपये देना होता है। स्टेज वन में आपको क्या होता है कि तीन सौ रुपये आप देख देते हैं तो आपको कॉपी शो होती है, आप अपनी कॉपी देख सकते हैं कि अगर आपको असंतुष्ट है, आपको लगता है कि हमने जो एग्ज़ाम में लिखा था उस हिसाब से जो कॉपी हमारी दिख रही है उसके हिसाब से नंबर कम मिला, या फिर कोई क्वेश्चन ऐसा है, कोई आंसर आपने ऐसा लिखा जिसका आपको मार्क्स नहीं मिला है या फिर मार्क्स काउंट नहीं हुआ है, तो आप फिर चैलेंज कर सकते हैं। स्टेज टू में जाके आप चैलेंज कर सकते हैं। उसके लिए आपको दो हज़ार पाँच सौ यानी कि पच्चीस सौ रुपये देना होता है। टोटल मिला के कितना होगा, अट्ठाईस सौ रुपये आपको देना होगा। लेकिन अगर आपके मान लीजिए आपका जब result आएगा चैलेंज इवैल्यूएशन का, फिर आपके twenty percent, twenty percent और मोर देन ट्वेंटी, ट्वेंटी परसेंट या फिर मोर देन ट्वेंटी परसेंट अगर आपके मार्क्स इंक्रीज होते तो आपके पंद्रह सौ रुपये रिफंड आ जाएंगे। यानी ट्वेंटी परसेंट या फिर ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा, मोर देन ट्वेंटी परसेंट अगर आपके मार्क्स इंक्रीज बढ़ जाते हैं तो आपके पंद्रह सौ रुपये AKTU रिटर्न कर देगा।
क्या आपको भी पढ़ाई में आते हैं डाउट्स?
कोई ऐसा क्वेश्चन जो आपका सॉल्व नहीं हो पा रहा तो घबराओ मत, उसका सॉल्यूशन है डाउटनट ऐप। क्वेश्चन की फोटो लो, उसको क्रॉप करो और तुरंत पाँच सेकंड के अंदर वीडियो उसका सॉल्यूशन पाओ, जबकि फ्री में अनलिमिटेड सवाल पूछ सकते हैं आप। उसके साथ साथ आपका क्लास सिक्स टू ट्वेल्व तक कोई भी आपका डाउट हो, I T J E NEETs या फिर other board, C B S E, U P, Bihar, Rajasthan, कोई भी स्टेट बोर्ड्स हो, आपको सभी विषय जैसे कि physics, chemistry, math, biology, science या फिर कोई भी विषय हो, सभी का सॉल्यूशन है डाउटनट ऐप पर। उसके अलावा online classes class nine to twelve, I T JEE NEET online classes, जिसमें देश के कई सारे बच्चे ला रहे टॉप ऑन रैंक। तो आप भी अपना डाउटनट ऐप इंस्टॉल करो, डाउट भगाओ और ले आओ टॉप ऑन रैंक।
कहाँ से आएगा? आप एक बात ध्यान रखिए, जब आप चैलेंज इवैल्यूएशन का फॉर्म फिलअप करेंगे तो उसी अकाउंट में पैसा आएगा जिस अकाउंट से आप फीस पेमेंट करेंगे। जिस हिसाब से आप तीन सौ रुपये और पच्चीस सौ रुपये फीस पे करेंगे, उसी अकाउंट में पैसा रिटर्न आएगा। तो आप वही अकाउंट डालिएगा, कहीं ऐसा ना आप साइबर कैफे में जाके साइबर कैफे वाले के अकाउंट डाल देंगे तो उसी अकाउंट में पैसा आ जाएगा। तो आपको अपना अकाउंट नंबर डालना है। अगर आप साइबर कैफे से फॉर्म फिलअप भी करवाते हैं तो आपको अपना अकाउंट नंबर, अपने अकाउंट से पैसा कटवाना है, ठीक है। तो इस तरीके से आप पूरा प्रोसेस मैं आपको सबको समझा चुका हूँ। बाकी बात करते हैं result, जिन छात्रों ने एग्जामिनेशन फॉर्म, जिन छात्रों ने चैलेंज इवैल्यूएशन का फॉर्म फिलअप किया है उनका result कब आएगा। तो देखिए, चैलेंज इवैल्यूएशन का result आने में कम से कम forty to forty five days, उससे ज़्यादा ही लग जाते हैं। 45 टू अगर हम 20 मंथ कहें, 45 टू 60 डेज कहें तो ये भी गलत नहीं होगा, क्योंकि 40 डेज से कम नहीं लगते हैं। तो आप मान के चलिए अभी आपका result आने के कोई भी चांसेस नहीं है। कम से कम जिस 22 मई को आपका फॉर्म क्लोज हुआ तो 22 मई में अगर आप एक महीना 30 डेज भी जोड़ेंगे तब भी बाईस अप्रैल, बाईस, सॉरी, बाईस मई के बाद 22 जून एक महीना होगा। तो जून में आपके result आने के बिल्कुल चांसेस नहीं है। आएगा अगर आपका result मान के चलिए जुलाई के स्टार्टिंग में या फिर जुलाई के 10 जुलाई तक में आपका result आने के चांसेस हैं, उससे पहले आपका result आने के चांसेस नहीं है। बहरहाल अगर result आता भी है तो आपको इस चैनल पे नोटिफिकेशन यानी कि, अ, वीडियो अपलोड हो जाएगी, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो। उसके अलावा किसको चैलेंज इवैल्यूएशन फॉर्म फिलअप करना चाहिए, किसको नहीं फिलअप करना चाहिए, उसके ले, उसको लेकर हम अलग से वीडियो बनाएंगे। तो आप लोग चैनल सब्सक्राइब, घंटी का बटन जो है ज़रूर दबा लें, बेल, बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि जैसे कोई न्यू अपडेट, न्यू वीडियो आती है, न्यू अपडेट आता है, आप तक उसका नोटिफिकेशन पहुंच सके। I hope आप समझ गए होंगे। आज के लिए thank you so much, best of luck.